Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं झटपट कुछ ही मिनटों में बनने वाले गाजर और हरी मिर्च के तीखे और चटपटे अचार की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अचार के लिए मसाला बनाकर तैयार करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर ली है हाफ़ टेबल स्पून मेथी, एक टेबल स्पून साबुत जीरा और एक टेबल स्पून सौंफ। इन तीनों चीज़ों को हमें लो फ्लेम पर एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से रोस्ट कर लेना है। तो हमने इसे एक से डेढ़ मिनट तक लो फ्लेम पर रोस्ट कर लिया है और अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा करने के बाद मिक्सी जार में दरदरा पीस लेंगे। और इसी के साथ हमने यहाँ पर अचार में ऐड करने के लिए एक कप तेल लिया है। आप यहाँ पर एक कप सरसों का तेल भी ले सकते हैं। तो तेल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे, यानी कि तेल को हमें इतना गर्म करना है कि इसका कच्चापन दूर हो जाए। तो इस तरह से तेल में से जब धुआं निकलने लगे तब तक हमें इसे तेज़ गर्म कर लेना है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इस तेल को रूम टेम्परेचर पर गुनगुना ठंडा कर लेंगे। तो अब हमने अचार बनाने के लिए एक बड़ा मिक्सिंग बोल ले लिया है। तो यहाँ पर हमने अचार के लिए 400 ग्राम गाजर ली है और गाजर को छील कर इस तरह के लंबे टुकड़ों में हमने इसे काट लिया है। और इसी के साथ हमने यहाँ पर पांच बड़ी हरी मिर्चें ली है और इन हरी मिर्चों को हमने इस तरह से लंबा काट लिया है। तो ये जो हरी मिर्चें हैं ये ज़्यादा तीखी नहीं है। और इसी के साथ हमने गाजर की मिठास को बैलेंस करने के लिए यहाँ पर छोटी वाली हरी मिर्च ली है। ये जो हरी मिर्च है इसकी क्वांटिटी 50 ग्राम है और इन हरी मिर्चों को हमने सेंटर में से कट कर लिया है। और अब हम इसमें 20 से 22 लहसुन की कलियां ऐड करेंगे। तो यहाँ पर अचार की प्रिपरेशन के लिए हम जिन भी इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करेंगे उसका सारा पानी हमें सुखा लेना है, यानी कि गाजर हरी मिर्चों को हमें अच्छी तरह धोकर इसके पानी को पहले अच्छे से ड्राई कर लेना है, फिर हम अचार की प्रिपरेशन करेंगे। अब हम इसमें दो टेबलस्पून नींबू का रस ऐड करके कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो सूखे मसालों में हमने यहाँ पर लिया है एक टेबलस्पून भर के नमक, हाफ़ टेबलस्पून हल्दी पाउडर और डेढ़ टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर। क्योंकि हमने यहाँ पर स्पाइसी हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है इसलिए लाल मिर्च की क्वांटिटी थोड़ी कम रखी है।
पहले हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और इसके बाद हम कुछ और इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो हमने अचार के मसाले के लिए मेथी दाना, जीरा और सौंफ को सेकने के बाद मिक्सी जार में इसे दरदरा पीस कर रखा है, उसे इसमें ऐड कर देंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे चार टेबलस्पून सरसों की दाल। इसे अचार की दाल भी कहा जाता है। अगर आपके पास ये अवेलेबल ना हो तो आप सरसों को मिक्सी जार में दरदरा पीस कर भी ऐड कर सकते हैं। और हमने अचार के लिए जो एक कप तेल गरम करके रखा हुआ है उसे भी ऐड कर देंगे। तो हमने तेल को हल्का गरम रखा है। तेल को गुनगुना रखेंगे तो हमने जो स्पाइसेस ऐड किए हैं वो सारे पीसेस के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी के साथ हमारा जो गाजर और हरी मिर्च का तीखा और चटपटा अचार है वो सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो देखा आपने कितनी आसान इसकी रेसिपी है और कुछ ही मिनटों में कितना बढ़िया अचार बनकर तैयार हो गया है। इस अचार को आप तुरंत भी सर्व कर सकते हैं या फिर अगर आप इसे स्टोर करना चाहते हैं तो इस तरह के किसी एयर टाइट कंटेनर में ट्रांसफ़र करके दो हफ्तों तक फ्रीज़ में रख के स्टोर कर सकते हैं। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर करें। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।